को मेरे चैनल में मेरा नाम है स्वागत और आप देख रहे हैं Market Place. I hope आप सब अच्छे होंगे। तो आज हम लोग डिसाइड करेंगे कि India VIX क्या सही में सीखना चाहिए, कैसे उसमें Trading किया जाता है, क्या उसमें हम लोग को देखना होता है। और India VIX को लेकर आज तक बहुत सारा ऐसे मिथ आप लोग को सिखाया गया है, तो मैं आज इसका पोस्टमार्टम करने वाला हूँ इस वीडियो में। इस वीडियो देखने के बाद आपको और कहीं जाके सर्च करना नहीं पड़ेगा कि India VIX ऊपर चलेगा अब क्या करना है, नीचे आ गया अब क्या करना है, कैसे Trading करेंगे, ऑप्शन TRADE कैसे करेंगे, इन्वेस्टमेंट कैसे करेंगे। तो इस वीडियो में मैं डिटेलली आपको समझाऊंगा एक्चुअली में India VIX के साथ आपको क्या क्या चीज़ देखना चाहिए, क्या उसका फॉर्मूलाज वगैरह होता है जिसको लेके आप अपना Trading स्किल को इम्प्रूव कर सकते हो और अपना डिसीजन ले सकते हो। उससे पहले एक चीज़ बोलना चाहूँगा, अगर आप लाइक नहीं किए हो तो एक लाइक कर देना मेरे भाई, और अगर सब्सक्राइब नहीं किए हो तो एक सब्सक्राइब भी कर देना, क्योंकि अगर आप सब्सक्राइब नहीं करोगे तो मेरा इस टाइप का कंटेंट हमेशा आता रहता है मेरे चैनल में, पर आपको शो नहीं करेगा, जिसके कारण एक सब्सक्राइब करोगे तो हमेशा आपके पास वो आ जाएगा। आप देख के अपना Trading स्किल को इंप्रूव कर सकते हो। और लाइक इसलिए मांगता हूँ क्योंकि आपका एक सिंगल लाइक मुझे बहुत सारा प्यार देता है और मैं बहुत मोटिवेट होता हूँ कि नेक्स्ट कंटेंट में इससे भी बेहतर आपके लिए लेके आऊँ। तो प्लीज़ एक लाइक एक सब्सक्राइब कर दीजिए। अभी चलते हैं, शुरू करते हैं India VIX. तो सबसे पहले ये समझना चाहिए कि India VIX क्या है। जब हम उसमें TRADE करने का सोच रहे हैं तो फिर पता तो होना चाहिए क्या है। इसको बोलते हैं वोलेटिलिटी इंडेक्स, उसको बोलते हैं India VIX. तो ये कब आया था अपना India में? ये इंट्रोड्यूस हुआ था 2008 में, क्योंकि जैसे फॉरेन में अलग है, फॉरेन में VIX 500 बहुत सारा चीजें हैं, बाकी India में हम लोग ज़्यादातर फो, फोकस करते हैं India VIX के ऊपर। ये 2008 से हमारे साथ जुड़ा है। तो इसमें हम क्या क्या चीज़ देखेंगे और इसमें कैसे Trading किया जाता है। तो सबसे पहले India VIX क्या सेंटिमेंट मार्केट का रहता है वो आपको शो करता है। क्या मार्केट में डर का माहौल है, क्या मार्केट में खुशी का माहौल है, क्या मार्केट में कुछ भी माहौल नहीं है, मार्केट नॉर्मल है, तीनों चीजें। वैसे तीनों चीज में अगर बताऊं, आपका एक लाइफ में एग्जाम्पल लेके समझा रहा हूं, ध्यान से समझना। आप आपका अगर ब्लड प्रेशर है, अगर वो बहुत ज्यादा बढ़ जाता है तब आपको बहुत ज्यादा इशू आने वाला है। आप बोलोगे ठीक है अभी ब्लड प्रेशर मेरा कम है तो भी इशू आएगा, क्योंकि ब्लड प्रेशर ज्यादा कम भी रहता है तब भी दिक्कत है। अगर आप नॉर्मल हो, ना कि आपका ब्लड प्रेशर हाई है ना कि आपका लो है, तो फिर आप भी नॉर्मल रहोगे, बढ़िया से काम करोगे, आप खुश रहोगे। वैसे ही VIX है, अगर ज्यादा बढ़ गया तब भी इशू है, ज्यादा घट गया तब भी इशू है, और अगर नॉर्मल है तो आपके लिए बेस्ट है। बढ़ गया मतलब क्या हुआ, डर का माहौल आ गया, कुछ न्यूज आ गया, वार होने वाला है, या कुछ इलेक्शन में आपका जो भी पार्टी रहता है वो चेंज होने वाला है, नया चीज कुछ आ गया मार्केट में, एक बीमारी आ गया कोविड टाइप का, तो फिर VIX क्या होगा, बहुत ज्यादा चीर के फाड़ के निकल जाएगा। जो कि नॉर्मली में VIX रहता है 14, 15, 16 के बीच में वो खेलता रहता है। पर अगर कुछ ऐसे जैसे कोविड का एग्जाम्पल लें, कोविड में सीधा मूव किया था 82, 83, 84, 85 ऐसा मूव किया था। मतलब मार्केट में अभी माहौल क्या है, डर का माहौल है, मार्केट में कुछ भी हो सकता है, जो कि उसी महीने के अंदर वो मार्केट क्रैश हो गया। सिंपल चीज है। वैसे ही 2008 का एग्जाम्पल दूं, 2008 में भी मार्केट क्राइसिस आया था, तो को ये VIX बहुत ज्यादा टॉप में चला गया था, मतलब एक ऐसे देखा जाए तो आसमान में उड़ रहा था। तो फिर आपको समझना चाहिए कि अभी मार्केट में कुछ सेंटिमेंट डर का माहौल है, तो हम लोग अभी थोड़ा सा सतर्क रहेंगे।
दूसरा चीज है, अगर आपका, जैसे मैं बोला, आप अगर Trading करते हो, ऑप्शन Trading करते हो, तो आप अगर नॉर्मल दिन में दो से तीन TRADE करोगे देन डिसेंट, कोई इशू नहीं आएगा। पर आप अगर ज्यादा ही TRADE करोगे तो ओवर TRADE हो जाएगा, आपका जीरो होता है। तो वैसे ये VIX ज्यादा ही बढ़ जाएगा तब भी आपको इशू होने वाला है। अगर आप बिल्कुल भी TRADE ना ही करोगे तो फिर आपका इनकम सोर्स आएगा नहीं, सिंपल चीज है। वैसे VIX अगर ज्यादा ही कम रहेगा तब भी दिक्कत है। तो आपको अभी समझ में आ गया कि VIX को क्या होना चाहिए। अगर आप एक ऑप्शन बायर हो, आपको टारगेट में रहना चाहिए। VIX अगर 12 से लेकर 16 के बीच में चल रहा है, 17 के बीच में चल रहा है, देन डिसेंट है, आपके लिए बेस्ट है। पर VIX अगर मूव करेगा ज्यादा तो आपके लिए खतरा है। क्यों खतरा है अभी समझेंगे, क्या खतरा है, क्या देखना है। अभी मेरे हिसाब से आप लाइक कर दिया होंगे, कर दिए कि नहीं किए, नहीं किए तो कर दो प्लीज, ठीक है। तो एक देसी भाषा में एक एग्जाम्पल दूं आपको। मान लो आपका इसके पाकिस्तान के साथ झगड़ा हो गया, वार हो गया, तो क्या होगा उस टाइम? तेल का प्राइस बढ़ जाएगा, खाने का चीज चावल महंगा मिलेगा, आटा महंगा मिलेगा। जैसे अभी रूस यूक्रेन का वार चल रहा है, सब चीज महंगा हो गया है। तो महंगा जब मिलेगा तो फिर आपको दिक्कतें तो होगा, सिंपल चीज है। सेम VIX अगर 25 के ऊपर चला गया, VIX का जो रेंज है आप देखोगे तो 25 के ऊपर अगर चला गया तो आप अगर बायर हो तो आपके लिए डेफिनेटली वो गलत टाइम है। क्यों गलत टाइम है? क्योंकि आपको जो प्रीमियम है वो भी महंगा हो जाएगा। जैसे कि अभी किसी भी आठ द मनी का कॉल ले रहे हो bank nifty में 250 समथिंग वो मिल रहा है, अगर VIX बढ़ गया तो फिर वो कॉल 350 में मिलेगा, 400 में, महंगे प्राइस में मिलेगा। जब महंगे प्राइस में मिलेगा तो आपको क्या लगेगा, सबसे ज्यादा पैसा लगेगा। पैसा आप दे दिए एक लॉट में, उस टाइम दे रहे थे 4000, लॉट अभी ज्यादा महंगा हो गया क्योंकि VIX ऊपर चल रहा है, तो अभी आपका वो 6000 मांग रहा है, दे भी दिए मान लो, तब भी क्या इशू होगा मैं समझा रहा हूँ। तब क्या होता है, आपका इंडेक्स मान लो कॉल के तरफ मूव करता है, पर आपका जो भी प्रीमियम है उस हिसाब से मूव नहीं करेगा क्योंकि ऑलरेडी वो हाई है। जैसे आप एक छोटा सा हाथी लेके आओगे घर में, खाना खिलाओगे, दूध पिलाओगे, जो भी उसको खाना पीना घूमना सब कुछ करोगे तो हाथी धीरे धीरे बड़ा होते जाएगा। एक टाइम ऐसा आएगा वो हाथी उससे ज्यादा बड़ा हो ही नहीं सकता, वो उसका मैक्सिमम साइज हो जाता है। वैसे ही अगर आपका प्रीमियम ऑलरेडी मैक्सिमम जगह में पहुंच गया है तो फिर आप बाय करके उसके क्या करने वाले हो। तो ये चीज ध्यान रखना, जब भी आपका VIX बढ़ जाता है तो फिर आपको उस टाइम ऑप्शन बाइंग नहीं करना है। कौन क्या करना है, ऑप्शन सेलिंग करना होता है। क्यों? उस वो सेलर का बेस्ट मोमेंट होता है। क्यों? क्योंकि सेलर को महंगा प्राइस में वो मिलेगा और वो प्रीमियम जो डीके होगा उसका बड़ा पैसा बनेगा। क्योंकि बायर और सेलर के बीच में क्या डिफरेंस होता है, बायर चाहता है 200 का 400 हो जाए तो मैं कुछ पैसा लेके घर चले जाऊं, सेलर चाहता है 400 का जीरो हो जाए जितना जल्दी, जो भी जीरो होगा वो जो कैपिटल आपका एक्सपायरी में जीरो हो जाता है तो वो उसका प्रॉफिट हो जाता है। तो सेलर को हमेशा महंगा प्राइस ही चाहिए, महंगा प्राइस होगा तो बड़ा अमाउंट, जब जीरो होगा तो उसको बड़ा अमाउंट मिलेगा। पर बायर को नहीं चाहिए वो चीज, बायर को हमेशा कम रेट चाहिए, जो कि वो पैसा डालेगा तो वो बड़ा होगा तभी वो उसका पैसा बनेगा। आ गया समझ में? अब प्लान करते हैं कि अगर India VIX है तो इसमें देख के हम कॉल ले लेंगे, पुट ले लेंगे। ये India VIX कभी भी आपको मार्केट का डायरेक्शन नहीं बताता है। ये माइंड में रख लो, लिखित में रख लो। बहुत सारे लोग इसका स्ट्रैटेजी बनाते हैं कि India VIX स्ट्रैटेजी ऐसा लगा लो, कॉल मिल जाएगा, पुट मिल जाएगा। नहीं भाई, ये एक मिथ है, उस चक्कर में मत पड़ो। India VIX कभी भी आप नेट में देख सकते हो, कभी भी ये आपका मार्केट का हमेशा सेंटिमेंट बताएगा, ना कि मार्केट किधर जाएगा वो आपको बताता है कि मार्केट कॉल चला जाएगा कि मार्केट पुट चला जाएगा, वो कभी नहीं बताता है। इसलिए आपको India VIX में सिर्फ मार्केट का सेंटिमेंट, माहौल क्या है, माहौल अभी डर का है, माहौल अभी खुशी का है। दिवाली हो गया, आपको नॉर्मली दिवाली के दिन क्या देखे, मार्केट ने गैप अप ओपन हुआ था। क्यों हुआ था? क्योंकि भाई खुशी का माहौल है, मार्केट ऊपर जाएगा। अगर दिवाली के जगह कोई क्राइसिस आ जाता है या कोविड आ जाता है तो मार्केट क्या गैप अप होता है? नहीं, मार्केट गैप डाउन होता है। तो India VIX आपका हमेशा सेंटिमेंट, मार्केट में ऑपरेटर, कॉल राइटर क्या सोच रहे हैं अभी फिलहाल मार्केट को लेके क्या होने वाला है, उसको प्रिडिक्ट करता है। आप बोलोगे सर हम लोग ना India VIX अगर मान लो बढ़ गया तो हम क्या देखेंगे, तीन चार महीने में मार्केट मूवमेंट देगा? नहीं, कभी भी मार्केट तीन चार इतना दिन नहीं जाता है। जो भी अगर ये वोलेटिलिटी बढ़ता है, India VIX बढ़ता है या ज्यादा घट जाता है, तो मार्केट विद इन एक मंथ, उसी मंथ के अंदर ही आपको रिएक्शन दिखा देता है। वो पहले से आपको प्रिडिक्ट कर देता है कि मार्केट में होने वाला क्या है, आप सतर्क हो जाओ। और अगर आप कैलकुलेट करोगे India VIX अभी चौदह में है, चौदह क्या है सबसे ज्यादा, फोर्टीन अभी चल रहा है, फोर्टीन क्या है, फिफ्टीन चलता है, फिफ्टीन क्या है, सिक्सटीन चलता है, सिक्सटीन क्या है। तो भाई इसका सिंपल फॉर्मूला होता है, जो भी आपका इंडेक्स, जैसे मान लो nifty फिफ्टी, nifty फिफ्टी अभी अगर इंडेक्स India VIX चौदह में कंटिन्यू है, चौदह पंद्रह, चौदह पंद्रह, बारह तेरह, चौदह पंद्रह, इसके बीच में चल रहा है, तो ये आपको बताता है अगले साल नेक्स्ट ईयर आपका इंडेक्स चौदह परसेंट ऊपर जा सकता है। बाईस हजार आठ सौ है तो चौदह परसेंट ऊपर, उतना जो भी अमाउंट होता है, जो भी रेंज निकलता है वो रेंज तक जा सकता है या चौदह परसेंट नीचे जा सकता है, वो आपको India VIX ने बता देता है। अगर आप बोलोगे सर हम तो इन्वेस्टर है ही नहीं, आप क्यों हमको अगले साल तक वेट करवा रहे हैं, हमको इसी महीने में क्या होगा बताओ ना, इसी रिसेंटली क्या होगा बताओ ना, तो उसका भी एक फॉर्मूला है, सिंपल चीजें, बारह का स्क्वायर रूट निकालना। बारह क्यों पकड़ना है, क्योंकि एक साल में कितना महीना होता है मेरे भाई, बारह महीना होता है। तो बारह का स्क्वायर रूट निकालो, डिवाइड बाय कर दो करंट India VIX जो भी चल रहा है फोर्टीन इज इक्वल टू आपका मंथली वोलेटिलिटी पता चल जाए कि मंथली में ये कितना वोलेटिलिटी होने वाला है आपका इंडियन इंडेक्स मार्केट, आपको ये बता देगा। अगर आपको अभी समझ में आ गया कि India VIX को कैसे देखना है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज है क्या, India VIX आपको कभी कॉल पुट नहीं देता, ये एक मिथ साइड हो गया। India VIX सिर्फ और सिर्फ आपको सेंटिमेंट बताएगा कि मार्केट में नेक्स्ट कुछ ही दिनों में क्या होने वाला है, तो आपको उसी हिसाब से अगर India VIX बढ़ जाएगा तो आप अगर बायर हो तो आपको थोड़ा सतर्क हो जाना चाहिए, अगर आप सेलर हो तो आपके लिए बेस्ट है। India VIX घट जाएगा तो भी आप बायर हो तब भी आपको समझना चाहिए। अगर India VIX नॉर्मल रेंज में है, डर का माहौल होता है तो ऑब्वियसली VIX ऊपर जाएगा।
अगर डर का माहौल नहीं है, बहुत कम है, तो India VIX नीचे रहेगा। सिंपल फॉर्मूला होता है। VIX आपका कितना होना चाहिए नॉर्मली अगर आप एक ट्रेडर हो तो, तो मैं बोलूंगा VIX अगर आपका 12 से 16 के बीच में है तो आपके लिए बेस्ट टाइम होता है ऑप्शन बाइंग के लिए, जो कि प्रीमियम भी ठीक रेट में मिलता है और प्रीमियम का मूवमेंट भी आपको ठीक रेट में मिलता है। अगर 12 से कम हो जाता है तब आपके लिए थोड़ा सा दिक्कत होने वाला है। अगर 12 16 से प्लस जाता है, 25 से प्लस तो चला जाएगा, तो फिर आपको तो बंद ही कर देना चाहिए मेरे हिसाब से। ये होता है India VIX का सिंपल फॉर्मूला। साल का निकलना है तो साल में ये अभी चल रहा है 14, तो 14% अप या डाउन। अगर महीने का देखना है तो 12 का स्क्वायर रूट डिवाइड बाय जो भी अभी India VIX चल रहा है, इज इक्वल टू जो आंसर आएगा वो आपका मंथली में उतना परसेंटेज में, क्योंकि VIX कैलकुलेट भी होता है परसेंटेज में। आई होप आपको ये VIX के ऊपर जो भी मिथ था और जो भी रियलिटी है VIX को लेके कि आप सोचते हो कि ये फ्यूचर में कॉल चला जाएगा पुट, कुछ नहीं होता है, बस आपको ये प्रिडिक्ट बताता है कि आगे में क्या होने वाला है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया एक लाइक अभी कर देना, अगर अभी तक नहीं किया। और एक इंपॉर्टेंट बात बताऊंगा, मेरा टेलीग्राम चैनल यहाँ पे बारकोड में दिख रहा है, नहीं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां पे आप अगर आप जाओगे उसमें मैं बहुत सारा कंटेंट डालता रहता हूँ फ्री में, जो कि आपका Trading स्किल को इंप्रूव करने के लिए आपका बहुत सारा मदद करने वाला है। तो प्लीज आप लोग वो टेलीग्राम ज्वाइन हो जाना, वो फ्री है, फ्री ऑफ कॉस्ट है। वहां पे मैं जो भी कंटेंट डालता हूँ वो आपका Trading स्किल को इंप्रूव करने के लिए ही डालता हूँ। तो प्लीज श्योर हो जाना कि आपने ज्वाइन हो गए हो। और दूसरा चीज़ लाइक करते हुए जाना प्लीज, और अगर कमेंट में बोलना नेक्स्ट आपको किस कंटेंट के ऊपर वीडियो चाहिए। Thank you very much. I hope आपको India VIX का रियलिटी समझ में आया होगा, आया है तो कमेंट में येस कर दीजिएगा। अगर नेक्स्ट किसी चीज़ के ऊपर वीडियो चाहिए तो डेफिनेटली आप मुझे कमेंट में बोल सकते हो। Thank you very much.